Hello everyone, welcome to my channel. कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे, मस्त होंगे, खुशहाल होंगे। और आज दिन है मंगलवार, तो मैं आज वीडियो अपना 11 बजे से स्टार्ट कर रही हूँ। मेरा बेटा दक्ष है, वो सो गया है, वो आराम से सो रहा है। मैंने उसे कंबल वगैरह उड़ा दिया है अच्छे से। सुबह वो जल्दी उठ जाता है, जब मैं उठती हूँ वैसे ही साथ ही साथ वो उठ जाता है। अगर मैं देर से उठूँगी, जैसे कि जिस दिन छुट्टी होती है उस दिन हम देर से उठते हैं, जब मैं देर से उठती हूँ तो वो भी देर से उठता है, लेकिन जब मैं जल्दी उठती हूँ तो वो भी जल्दी उठ जाता है। तो उसका जो उठने का टाइम है वो जैसे मैं उठूँगी वैसे ही वो उठ जाएगा। तो सुबह हमको टिफ़िन बनाना पड़ता है अपने हस्बैंड के लिए, स्कूल जाते हैं ना वो, इसलिए तो मेरा काम ना वो करने नहीं देता है। तो मुझे इसे पूरे फुल फुल और दो एक दो एक्स्ट्रा कपड़े पहनाकर, मुझे कैप वगैरह पहनाकर इसे वॉकर पे बिठाना पड़ता है, ताकि वो आसपास घूमता रहे और वो देखे कि मम्मी है, खड़ी है, काम कर रही है और मैं भी अपना काम कर सकूँ। तो वो पूरे वॉकर से चल चल के घूम घूम के थक जाता है। फिर वो अपनी नींद कुछ घंटों बाद पूरी करता है। जब मेरे हस्बैंड चले जाते हैं तो वो चले गए हैं एंड वो अब सो गया है, तो आराम से वो सो रहा है। और थोड़ा सा धीमे धीमे बोल रही हूँ मैं, कहीं वो जग ना जाए। और ये रही आध्या, इसको देखो अचानक से सर्दी लग रही है, अभी तक नहीं लग रही थी, अब लगने लगी है। देखो कैप दूसरा लगा रखा है, मफलर दूसरा डाल रखा है, क्यों? हुँ? तो अभी मुझे करनी है ये बेड थोड़ा ठीक करना है, लेकिन बेडशीट चेंज करनी है, लेकिन अभी ये सो रहा है तो मैं ये नहीं करूँगी। मुझे अलमारी ठीक करनी है, दिखाऊँ, ये देखिए ये अलमारी है, मेरी अलमारी है, इसमें मेरे और मेरे हस्बैंड के कुछ कपड़े ऐसे हैं जो प्रेस करने वाले भी इसमें प्रेस करने होते हैं, वो भी रख देती हूँ, और डेली वेयर पहनने वाले कपड़े कैसे है, एक निकाला दस ऐसे ही भर दिए, तो थोड़ी सी मैस हो चुकी है, थोड़ी सी नहीं कुछ ज़्यादा ही मैस हो चुकी है, तो इसको आज ठीक करूँगी मैं पक्का, आज मैं इसे ठीक करूँगी। और बहुत से लोग मुझसे फिर से कमेंट कर रहे हैं कि ये अलमारी कहाँ से ली है, तो ये अलमारी मैंने लोकल शॉप से ली है और तीन हज़ार सात सौ रुपये की मुझे मिली है एंड ये ऑनलाइन भी अवेलेबल है। मैंने कुछ टाइम पहले वीडियोस में इसका लिंक भी प्रोवाइड किया था, अगर आप लोग को चाहिए उसका लिंक तो मैं फिर से देने की कोशिश करूँगी, लेकिन फिर से वही कमेंट आने लगे हैं, शायद जो लोग मुझसे नए जुड़ रहे हैं वो लोग कमेंट कर रहे हैं, तो मैं उनको फिर से दे दूँगी इसका लिंक। और मेरी ये वाली जो है ये मैंने ऑनलाइन ली है अमेज़ोन से। तो
सबसे पहले अलमारी में जितने भी कपड़े हैं वो सारे मैं बाहर निकालूँगी। एक बॉक्स भी मैंने इसमें रखा है, इसमें मैं थोड़े से छोटे मोटे कपड़े रख देती हूँ, जैसे आद्या के अंडरगारमेंट्स, अपने अपने हस्बैंड के, और आद्या के सॉक्स भी रख लेती हूँ इसमें, और अपने हस्बैंड के और सॉक्स रख लेती हूँ, अपने भी सॉक्स भी रख लेती हूँ। तो यहाँ पे मैंने सारे कपड़े कोशिश की है सारे ही निकाल लूँ, लेकिन जो मुझे सही लगे, जो टाइडी एकदम कायदे से रखे हैं वो मैंने इसमें रहने दिए। और साथ ही साथ आद्या भी आ गई है हेल्प कराने, तो मैंने बोला चलो तुम भी बैठ जाओ कर लो। तो एक बड़ा सा टॉप लेकर बैठ गई है वो। मैं इससे ये बोल रही थी कि छोटे छोटे वाले जो कपड़े हैं ना, जैसे तुम्हारे हैं छोटे छोटे से, वो तुम तय लगा लो, बड़े बड़े मैं कर लूँगी। बट मैडम कहाँ मानने वाली है और बहुत हेल्प करती है वो हर एक काम में। मैं कोई भी काम करने बैठूँगी ऐसा कोई, जैसे कि हाँ, गाजर किसनी हो या फिर वेजिटेबल कट कर रही हूँ या पत्तियाँ मतलब पत्ती वाली जो सब्ज़ी है उसको छाँट के साफ़ कर रही हूँ, तो ऐसे कामों में वो तुरंत वो आ जाएगी, वो बोलेगी मैं करूँगी। जब वो ऊब जाएगी, ऊब जाएगी मतलब जब उसका मन भर जाएगा तभी वो बोलेगी मैं नहीं कर रही हूँ, अदरवाइज़ वो पूरी की पूरी हेल्प करती है। तो ऐसी होती हैं बेटियाँ। सो गाइज़ यहाँ पे देखिए मैंने कुछ कपड़े इस तरीके से तह लगा के रख लिए हैं और कुछ कपड़े हैं जो कि प्रेस करने हैं उनको, तो वो ऊपर लगा दूँगी। और बॉक्स जो है जिसमें मैं छोटे-छोटे से कपड़े रखती हूँ उसको इस बार मैं ऊपर रखूँगी, क्योंकि सबसे ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है बॉक्स में निकालने की, तो मुझे झुक के मतलब निकालना पड़ता है बॉक्स को, और ऊपर रखा रहेगा ना तो चीज़ सामने दिखेगी, बस खोलो अलमारी और निकालो। और ये अलमारी सच में इतनी हेल्प हेल्प करती है मेरी, मतलब ये मेरी काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल है ये अलमारी, बहुत ज़्यादा। तो जैसे कोई रेंटेड हाउस में रहता है उनके लिए बेस्ट है। तो आप लोग अगर चाहें तो इसे ख़रीद सकते हैं, लोकल शॉप से ले सकते हैं। अदरवाइज़ कोशिश करूँगी लिंक प्रोवाइड करने का, अगर फिर से मुझे ढूंढा वीडियोस में, जिस वीडियो में मैंने दिया था वहाँ से लेकर, तो मैं आप लोगों को दे दूँगी। तो यहाँ पे लग गया है पूरा अलमारी सेट हो गई है। और उसके बाद जो बाजू में जो रखा है ना फोर फोर ड्रॉज वाला बॉक्स स्टोरेज, उसमें सबसे ऊपर वाले में मैं रखती हूँ दक्ष के छोटी छोटी पजामियाँ, सॉक्स, उसका कैप वगैरह। तो उसको भी मैं क्लीन करूँगी अभी, उसको भी थोड़ा सा पूरा खाली करके चीज़ें संभाल के अच्छे से तह लगा के रखूँगी, बिकॉज़ उसको भी काफ़ी दिन से नहीं देखा है। कोई भी चीज़ सही से ना रखो ना तो मैसी सी लगती है, तो बस वही है। तो सारा मैस ना आज मैं समेट ही दूँगी। तो बस लग जाते हैं अपने काम में, फटाफट सारा काम समेट के रखते हैं।
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
सो गाइज़ अभी तक जग गया है, ये रहा। और काफ़ी लोग पूछ रहे थे, दीदी, क्या आप डक को रोज़ डेली नहलाते हैं? तो नहीं, मैं रोज़ नहीं नहलाती हूँ, एक दिन छोड़ के नहलाती हूँ। मैंने इसे कल नहलाया था तो आज नहीं नहलाऊँगी। अब मैं इसका फेस वॉश करूँगी, थोड़ा सा मुँह धुलूँगी इसके, इसकी जीभ है वो साफ़ करूँगी, एक गीला कपड़ा करके इसके कान के पास में जो भी आसपास गंदगी जो भी लगी होती है उसे साफ़ करूँगी, इसे अच्छे से क्लीन करूँगी, उसके बाद इसको मैं तैयार कर दूँगी। सो, ऐसा मैं रोज़ करती हूँ मतलब एक दिन छोड़ के करती हूँ और आ, मैं इसे नहलाती एक दिन छोड़ के हूँ। और कभी कभी जब आ, मौसम ठीक रहता है तो मतलब एवरीडे नहाता है और गर्मियों में तो नहाता ही है। और जब से इसका जन्म हुआ है मैंने जन्म होने के बाद जब तक मैं जालौन में थी तो मम्मी के हिसाब से वगैरह सारा काम मम्मी के हिसाब से होता था मेरी सासू माँ के हिसाब से। ससुराल में जैसा वो कहती थी वैसा ही होता है होता रहा है होता है और अभी भी होगा। तो वहाँ पर मम्मी के तरीके से तौर तरीके से मैं चलती हूँ और यहाँ पर आकर भाई मुझे ही संभालना है, ये कैसा है, इसकी हालत कैसी है, मौसम कैसा है, ये मुझे पता है और मैं ही अपने तरीके से करूँगी। तो जब मैं वहाँ से आई थी तब मैं तब से लेकर गर्मियों में सर्दी स्टार्ट होने से पहले तक मैं इसे रोज़ डेली नहलाती थी, डेली अच्छे से नहा नहला कर तैयार करती थी और डेली मसाज भी करती हूँ। और हाँ जैसे कि जिस दिन मैंने आज मैंने इसको नहलाऊँगी नहीं तो उसका फेस वॉश वगैरह करूँगी, लेकिन उससे पहले इसकी मसाज ज़रूर करती हूँ। तो मालिश रोज़ करनी चाहिए और दो बार तो ज़रूर ज़रूर करनी चाहिए। मैं वैसे टाइम हो तो आपका ज़्यादा कर सकते हैं। और आज मुझे आप लोगों से कुछ बात करनी है, दो मिनट में बैठ जाऊँ फिर मैं बात करूँ। सो आ ये बाल पकड़े हैं। आज मुझे बात ये करनी है कि देखिए एक हाउस वाइफ होने के नाते एक माँ भी हूँ मैं, दो दो बच्चे संभालती हूँ, फिर मैं वीडियो बनाती हूँ, तो कितना मुश्किल होता है वीडियो बनाना, फिर बना के एडिट करना और घर संभालना, हस्बैंड के ऑफिस स्कूल जाते हैं उनके लिए सुबह जल्दी से उठ के टिफ़िन बनाना, सारा दिन बच्चों को संभालना, व्लॉगिंग करना, एडिट करना, आप लोगों तक वीडियो पहुँचाना। तो ज़ाहिर सी बात है कि बहुत डिफ़िकल्ट है, लेकिन मैं फिर भी छोटे छोटे से वीडियोस, कभी बड़े कभी छोटे, आप लोगों के लिए बनाती हूँ, शेयर करती हूँ, अपनी लाइफ शेयर करती हूँ। और आप लोग बहुत सारा प्यार भी देते हैं मेरे बच्चों को, मुझे। तो एक बात और कहनी है, तो बस यही कि अगर आप मुझे पहली बार वॉच कर रहे हैं, जो भी लोग मुझे पहली बार देख रहे हैं, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपना ही चैनल समझें और मुझे बहुत अच्छा लगेगा। मुझे सपोर्ट करें, मुझे आगे बढ़ाएं ताकि हमारी फैमिली, यूट्यूब की फैमिली वो बड़ी हो सके और मैं भी आगे कुछ कर सकूं और अच्छा अच्छा दिखा सकूं। वैसे तो मैं बहुत ही कोशिश करती हूँ कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें कैप्चर करके आप लोगों को दिखाऊँ, लेकिन जो चीज़ें पॉसिबल नहीं हो पाती हैं बच्चों से लेकर, बच्चों की वजह से लेकर कि मैं कभी-कभी इसकी वजह से व्लॉगिंग नहीं करती हूँ, शाम से स्टार्ट करूँगी या फिर दिन में थोड़ी सी की, फिर दोपहर में की, फिर रात में की, इस तरीके से तो वही शेयर करती हूँ। धीरे धीरे बड़ा हो रहा है, थोड़ा सा और आराम मिलेगा मुझे तो सर्दी भी थोड़ी कम हो जाएगी, तो फिर और अच्छे अच्छे व्लॉग लेकर आऊँगी मैं। एंड बस सपोर्ट चाहिए आप लोगों का, सो प्लीज़ सपोर्ट कीजिएगा और सब्सक्राइब करिएगा मेरे चैनल को, प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा मेरे चैनल को। चलिए इसको तैयार कर लेते हैं, फिर मिलते हैं आपसे।
मैंने दक्ष को यहाँ पे छोड़ दिया है वॉकर में खेलने के लिए। उसको मैंने अभी थोड़ी देर पहले बनाना खिलाया था और अब उसका पेट भर गया है तो थोड़ी देर यहाँ खेलेगा और जब तक ये खेलेगा तब तक मैं अपने सारे काम जो है वो निपटा लूँगी। तो यहाँ पर दक्ष खेलता रहेगा, आद्या देखती रहेगी, कोई दिक्कत होती है तो आद्या तुरंत बताती है तो मैं भाग कर चली जाती हूँ। और खाना जो है वो तो मेरा बन ही चुका है, लेकिन आज मुझे बनाना है गाजर का हलवा। तो चलिए आप लोगों के साथ रेसिपी भी शेयर करती हूँ। गाजर जो है मेरे हस्बैंड ने पहले ही किस के रख दी थी रात में, तो मैंने सोचा चलो अब बना लेते हैं वरना काफ़ी देर हो जाएगी तो ख़राब भी हो सकती है। तो यहाँ पे कढ़ाई में लिया है मैंने देसी घी और मैंने यहाँ पे करीबन एक बड़ा चम्मच भर के देसी घी लिया है और उसके बाद इसको मेल्ट होने जाने देंगे। फिर इसमें डालेंगे गाजर। गाजर को सबसे पहले आपको आ, किस सॉरी छील लेना है, फिर उसके बाद उसको धुलना है और उसके बाद फिर कद्दूकस करना है। तो ये करीबन करीबन डेढ़ किलो गाजर है और इसको मैं मावा से बनाऊंगी। ये जो हलवा बनेगा, मुझे दूध वाला ओनली जो दूध से पका के बनाते हैं वो थोड़ा सा कम अच्छा लगता है, लेकिन मावा वाला होता है ना वो मुझे बहुत पसंद है, तो मैं मावा वाला ही बनाऊंगी। और मावा जो है वो मैंने कल ही घर में बना लिया था, तो दिन में मैंने मावा वगैरह सब चीज़ें करके रख ली थी। उसके बाद शाम को ना मेरी थोड़ी सी तबीयत ख़राब हो गई थी, इस वजह से मैं कल शाम को हलवा नहीं बना पाई थी और कल ब्लॉगिंग भी नहीं कर पाई थी। तो भाई इसको पलट पलट कर देसी घी में इसको थोड़ी देर भून लेंगे, करीबन पाँच मिनट बस। उसके बाद इसको ढक के रख देंगे पकने के लिए। जैसे ये थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाएगी करीबन दस से बारह मिनट के अंदर, उसके बाद फिर इसे पलटेंगे और और उसके बाद इसमें हम ऐड कर देंगे चीनी। चीनी मैंने दो कटोरी भर के डाली थी, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम मीठा, ज़्यादा मीठा जैसा खाना पसंद करते हैं उसी हिसाब से डाल सकते हैं। चीनी डालने के बाद इसको मिक्स कर देंगे। चीनी डालने के बाद ये बहुत पानी छोड़ेगी छोड़ेगी गाजर, तो इसकी वजह से आपको थोड़ा फ्लेम को हाई करना पड़ेगा। हाई फ्लेम में इसे पकाना है। जैसे ही इसका पानी धीरे धीरे कम होने लगेगा तब आपको एक ग्लास दूध डाल देना है। दूध ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें, अगर ना मन करे तो आप ना डालें। आपको दूध डालने से क्या होगा, जो गाजर है वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगी। और दूध डालने के बाद इसको पकाना भी है, बिल्कुल ड्राई कर देना है ताकि इसमें बिल्कुल भी पानी ना रहे। और जैसे ही ये ड्राई हो जाएगा तब हम मावा डालेंगे इसमें। लेकिन मावा को डालने से पहले आप मावा को एक बार भून लें तो ज़्यादा अच्छा है। और जो भी ड्राई फ्रूट आप डालना चाहते हैं वो ड्राई फ्रूट भी कट करके रख लें। तो इसी बीच में मैंने मावा भी भून लिया था जो घर में बनाया था, और जो ड्राई फ्रूट थे उनको भी कट कर लिए हैं। तो मैंने काजू, बादाम, पिस्ता, ये सारी चीज़ें मैंने कट की हैं। और कट करने के बाद अब मैंने सबसे पहले इसमें मावा जो भून के रखा है उसका सिर्फ थोड़ा सा हिस्सा बचाकर सारा मावा मैंने डाल दिया है। गार्निशिंग के लिए मैंने वो थोड़ा सा बचाया है और सारे के सारे ड्राई फ्रूट भी मैंने डाल दिए हैं। ऊपर से डालने के लिए थोड़े से ड्राई फ्रूट है वो मैंने बचा लिए हैं। सो यहाँ पे जो हलवा है आप देख सकते हैं बनके तैयार हो चुका है। इसमें मैंने थोड़ी सी छोटी वाली इलायची है उसको भी कूट के डाला है। अच्छी खुशबू आती है, अच्छा स्वाद आता है। सो आप लोग भी ट्राई कीजिएगा, कैसे बनाते हैं आप लोग मेरे साथ शेयर कीजिएगा। सो ये रहा हलवा, और मैंने दो में इसलिए निकाला है, एक मैंने भगवान जी को भोग लगाना है मुझे इसलिए, तो अब ऊपर से गार्निशिंग कर देंगे मावे से, उसके बाद ड्राई फ्रूट से। तो ये छोटी सी जो कटोरी है इसको मैं भगवान जी के लिए चढ़ाऊंगी, फिर उसके बाद हम लोग ये भोग में लेंगे। तो हलवा की रेसिपी आपको कैसी लगी मेरे साथ ज़रूर शेयर करना। आप, आप कैसे बनाते हैं, कौन सा हलवा पसंद करते हैं। और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो मुझे मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक करें एंड शेयर कर सकते हैं मेरी रेसिपी को, कोई और को हेल्प हो जाएगी।
तो गाइज़ अभी मैंने हलवा बना लिया है और बस साढ़े तीन से ऊपर हो गया है टाइम। मेरे हस्बैंड अभी आए नहीं हैं, तीन बज के पैंतालीस मिनट हो गए हैं और मुझसे वो बोल रहे हैं साढ़े चार बजे तक आएंगे। तो यार क्या बताऊँ, यही होता है आजकल, तो यही हो ही रहा है। कल मेरी तबीयत ठीक नहीं थी, कल मुझे सारा दिन मैं ठीक थी, मैंने सोचा शाम से व्लॉग स्टार्ट करूँगी अपना, लेकिन शाम को जैसे कि तक सोया साढ़े तीन बजे, उसके बाद मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई। मेरा सर ना बहुत दर्द हो रहा था, यहाँ पीछे वाला हिस्सा, मैंने बहुत बार बताया, मेरा जब भी आ, कभी सर दर्द होता है तो मेरा यहाँ बैक वाला हिस्सा ही दर्द होता है, और इतना दर्द होता है, इतना दर्द होता है कि मेरे आंखें खोलने का मन नहीं करता है, उठने का दिल नहीं करता है, और यहाँ तक कि दर्द बर्दाश्त नहीं होता है। तो ये बहुत सारे लोग मुझसे बोलते हैं सर्वाइकल का दर्द है ये, तो हाँ मुझे ऐसा ही लग रहा है क्योंकि मेरी नेक बहुत दर्द होती है।
बहुत ज़्यादा। और इसकी वजह से मैं कल व्लॉगिंग नहीं की थी, शाम को स्टार्ट ही नहीं कर पाई, तो कल मैंने कोई व्लॉग नहीं बनाया था मंडे का। और मेरे हस्बैंड भी कल पाँच बजे आए थे। दक्ष सो गया अभी, ये देखो ये सो गया ना, इसको सुला दिया है। और मिलते हैं अपने नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय, क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। तो आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी? ये रही आध्या, आध्या को पता नहीं क्यों गर्मी चढ़ी हुई है, देखो देखो हाफ पहने घूम रही है, मैं इतनी बार बोल रही हूँ तो ऊपर से कभी जैकेट डाल लेती है कभी उतार देती है। ठीक है, दिखा दिया मैंने आपको। सो गाइस करते हैं मैं इस वीडियो को एंड, because लंबा हो जाएगा फिर। तो मिलती हूँ नए वीडियो के साथ में। रेसिपी कैसी लगी मेरा गाजर के हलवा की, अगर पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें एंड सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को पहली बार आए हैं। Thank you for watching, bye guys.